उन्नाव मामले पर कॉंग्रेस महासची प्रियंका गांधी ने किंद्रि मंत्री अमिच शाहा और यूपी के सियम योगी आदितनाथ पर निशाना साधा है उन्होंने ट्विटर पर लिखा कि कलदेश के ग्रिय मंत्री और उत्रप्रदेश के मुक्य मंत्री ने साफ साफ जूट बोला कि यूपी की कानून विवस्ता अच्छी हो चुकी है हर रोज ऐसी घत्नाओं को देखकर मन में रोश आता है बीजूपी नेताओं को भी अब फर्जी प्रचार से बाहर निकलना चाहिए तो उन्नाव में जिस तरह से एक बार पर से मानवता को शरमसार करते हुए रेपीडिता को जुन्दा जलाने की कोशिश की गई तो अब भाला की आरूप्यों को पकड़ लिया गया है लेकिन इस पीच अब कॉंग्रस मासर चिफ प्रियंका गांधी ने ट्विट के जर्ये सीधे तौफर ग्रिमंत्री अमिश शाह और योपी के मुख्यमंत्री योगी आदितनाथ को घेरा है कानून विवस्था अच्छी हो चुकी है ये दावा अमिश शाह और योगी आदितनाथ में किया था लेकिन हर रोज ऐसी घटनाओं को देखकर मन में रोश आता है और ये सोर इशारा करता है कि परजी प्रचार ना किया जाए कानून विवस्था को लेकर जूटे दावे न अच्छी हो चुकी है हर रोज ऐसी घटनाओं को देखकर मन में रोश होता है बीजूपी नेताओं को अब फरजी प्रचार से बाहर निकलना चाहिए तो इद्रे पिडिता को पेट्रोल डाल कर जंदा जलाने की कोशिश यूपी के उन्नाव में की गई इसी साल मार्च में यूपी के साथ दुशकर्म किया गया और जब पिडिता पीछे नहीं अटी कारूनी कारवाई को आगे जाली रखने के लिए वो अपने कदम पर अड़ी रही तो इसको इस तरह से खाम्याजा भुगतना पड़ा की पेट्रोल डाल कर जंदा जुलाने की कोशिश यूपी को करते हुए ग्रेमंतरी अमिश्या और योगी आदितनाद को घेरा है उन पर निशाना साधा है कि जो दावा कानून विवस्था को लेकर ग्रेमंतरी अमिश्या और तरप्रदेश के मुक्यमंतरी योगी आदितनाद कर रहे हैं वो कानून विवस्था चर्मरा चुकी है क्यो को देख कर मन में रोश होता है तो बीजूपी के नेताओं को अफरजी प्रचार से बाहर निकलना चाहिए तो ये ट्विट कॉंग्रिसमा सचेफ प्रियंका गांधी का तो बेखॉफ अपराधी लगातार इस तरह से घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं देश में उबाल है महिल सुरक्षा को लेकर सवाल है और अब इसी बीच एक और सवाल प्रियंका गांधी की तरह से ग्रिमंत्री आमेश चाहा पर निशाना साथा